एनएसआईटी निखारता है आपकी प्रतिभा को। NSIT, a place to imagine, invent and inspire. NSIT, Amhara, Bihta, Patna.
नमस्कार, सिटी पोस्ट में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush और मेरे साथ हैं सहकारिता मंत्री। किसानों की सबसे बड़ी समस्या है कि वो धान और गेहूं की फसल, दलहन की फसल पैदा तो कर देते हैं, लेकिन उसका वाजिब कीमत उनको नहीं मिलता है, जबकि भारत सरकार किसान पर, खेती पर सबसे ज़्यादा ध्यान देने का दावा भी करती है। सरकार दावा करती है कि कृषि की, किसानों की आमदनी दो गुना बढ़ा देंगे, किसानों को ज़्यादा सुविधाएं देने के ऐलान हो रहा है, लेकिन किसान तो बदहाल हैं, उनकी फसल को खरीदार कोई नहीं है।
नहीं, देखिए, सरकार केवल दावा नहीं करती है, सरकार उस पर काम कर रही है। और आपको बताते हुए मुझे खुशी है और आपको पता भी होगा कि कैसे पिछले वर्ष हम लोगों ने धान का एमएसपी जो है वो दो सौ रुपये बढ़ाया और जहां साढ़े पंद्रह सौ रुपये धान पर क्विंटल था किसान भाइयों को, इस बार साढ़े सत्रह सौ रुपया पर क्विंटल के हिसाब से मिला है। उसी तरह एक साथ चौदह फसलों के समर्थन मूल्य बढ़ाए गए, क्योंकि सरकार किसानों की आमदनी बढ़ाना चाहती है। दो हज़ार बाईस तक हमने लक्ष्य भी रखा है माननीय प्रधानमंत्री जी ने कि हम किसानों की आमदनी दोगुना करेंगे। तो ये आमदनी दोगुना करेंगे तो उसकी योजना रचना भी है कि उनके लागत खर्च को भी हम घटाएंगे। अब खेतों को हम बिजली पहुंचा रहे हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी ने लक्ष्य रखा है कि साल।
लेकिन मंत्री जी, आप एक बात तो मानेंगे ना, आपको भी पता होगा क्योंकि सब लोग जानते हैं कि किसानों की फसल जब सरकार लेती है तो उसमें बड़ी धांधली है, हर क्विंटल पर बंधा हुआ है पैसा, किसानों को वाजिब मूल्य नहीं मिल पाता है, तो उसके लिए कोई विशेष ध्यान है, योजना है?
देखिए, एमएसपी जो है, न्यूनतम समर्थन मूल्य जो सरकार घोषित करती है, तो वो इसलिए ही घोषित करती है कि किसानों को पता रहे कि हमारे फसल का इतना मूल्य मिलना है।
वही नहीं मिल पाता है किसानों
अगर बाजार व्यवहारिक दृष्टि, व्यवहारिक रूप से आपसे चर्चा करते हैं, मान लीजिए आप किसान हैं, सरकार के धान का समर्थन मूल्य साढ़े सत्रह सौ रुपया है, लेकिन साढ़े सत्रह सौ रुपया आपको देने के लिए आने जाने में ट्रांसपोर्टेशन लगेगा, कुछ खर्चा होगा, उसको बांधना पड़ेगा, रख रखाव करना पड़ेगा। अगर व्यापारी सत्रह सौ रुपये में या साढ़े सत्रह सौ रुपये में आपको खेत से या खलिहान से ले जाए तो किसान देने के लिए स्वतंत्र है। और सरकार की मंशा भी यही है, हम ही थोड़े ही चाहते हैं कि, किसानों को जितनी सहूलियत हो, हम एमएसपी इसलिए देते हैं कि उनके फसलों का समर्थन मूल्य पता रहे उनको, उनको मालूम रहे और किसी दबाव में आकर, जिसको हम लोग डिस्ट्रेस सेल बोलते हैं, उसमें किसान भाइयों को न जाना पड़े। इस दिशा के लिए सरकार और एमएसपी का जो लक्ष्य कहिएगा मेरे हिसाब से तो मूल लक्ष्य यही होता है।
को। तो लक्ष्य पूरा हुआ है।
ऐसा है कि हमारे यहाँ एक करोड़ इकसठ लाख किसान हैं, हम तो अधिप्राप्ति में हमारे किसान दो ढाई लाख आते हैं, हम तो चौदह लाख मीट्रिक टन धान के अधिप्राप्ति किया है। लेकिन ये जो डेटा बढ़ रहा है आगे की तरफ वो दिखाता है, और जैसा मैंने आपको कहा कि समर्थन मूल्य का लक्ष्य होता है कि एमएसपी के पास बाजार मूल्य चला आए, ताकि किसान जहां जाए उसको एमएसपी के आसपास का कीमत मिल जाए।
वो तब भी मिलेगा जब ऑप्शन हो किसानों के पास। अगर सरकार नहीं धान की खरीद करेगी तो किसानों के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है, औने पौने दाम पर उन्हें फसल बेचनी पड़ती है।
तो सरकार तो करती है खरीद, पिछला साल, साल से इस बार दो सौ रुपये बढ़ाया है और आपको चौदह लाख मीट्रिक टन धान की अधिप्राप्ति हम लोगों ने किया है। तो नहीं, ऐसा है ना कि रबी फसलों में गेहूं की अधिप्राप्ति हम नहीं करते थे बहुत साल से, लेकिन हम लोगों ने पिछले दो वर्षों से अधिप्राप्ति शुरू किया।
दलहन के लिए क्या खास योजना है?
दलहन का जहाँ तक प्रश्न है आपका, वो दलहन के रख रखाव के लिए गोदाम चाहिए थोड़ा अच्छा, और सरकार की योजना रचना में है, हमने गोदाम भी बनाए हैं और आने वाले समय में जो हमारी योजना रचना है हम दलहन के भी अधिप्राप्ति शुरू करेंगे। आज हमारा बजट भाषण है और इस पर मैं विस्तार से साढ़े चार बजे से विधानसभा में बोलूँगा, अपनी बात रखूंगा।
तो बड़े किसान तो अपनी पहुंच का इस्तेमाल करके अपना धान बेच देते हैं, लेकिन छोटे किसानों को वो मौका ही नहीं मिलता। मंत्री जी क्या सुनिश्चित करेंगे कि छोटे किसानों की फसल भी खरीदा जाए, उसका सही वाजिब मूल्य मिले?
श्रीकांत जी, आज मेरा आप वक्तव्य देख लीजिएगा और मुझे आपको बताते हुए खुशी है कि सरकार जो अधिप्राप्ति कर रही है और जो हम लोगों ने अभी फसल क्षति अधिप्राप्ति में जो किसानों का डेटा हमारे पास है उसमें ज़्यादा गैर रैयत किसान हैं। और गैर रैयत किसान का मतलब आप समझते हैं छोटे किसान, लघु सीमांत किसान, जो जिनके पास ज़मीन नहीं रहती है। तो सरकार की चाहे वो अधिप्राप्ति हो, सरकार की चाहे वो फसल सहायता योजना हो या सरकार की इनपुट सब्सिडी हो, इसमें ज़्यादा लाभ आंकड़े बता रहे हैं, वो आंकड़े मैं आपको उपलब्ध करा दूंगा और आपके लिए भी संतोषजनक बात होगी कि ये सरकार केवल कह नहीं रही है, ये सरकार केवल आश्वासन नहीं दे रही है, ये सरकार कर रही है। और ये अपने आप में कि इसको मौन क्रांति कहते हैं कि आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो ज़्यादा गैर रैयत किसान हमारे फसल सहायता ले रहे हैं। बारह लाख किसानों का रजिस्ट्रेशन हुआ, सात लाख हमारे गैर रैयत हैं, बाकी के पाँच लाख रैयत हैं। ये बड़ा बदलाव।
यानी 2022 तक दो गुना आमदनी कर देंगे आप।
बिल्कुल, हम योजना रचना पर काम कर रहे हैं। और माननीय nitish kumar जी की सरकार आपके पास, जैसा आपने देखा 2005 में ये बजट साढ़े तेईस हजार करोड़ का, 2019 में दो लाख दस हजार करोड़ का बजट है। हमारे सहकारिता के विभाग का बजट इस बार जो मैं पेश करूंगा विधानसभा में, सुनिएगा कि सरकार कितनी गंभीर गंभीर है, कितनी संजीदा है कि वो किसानों की आमदनी बढ़ाए, किसानों का कैसे उनकी आमदनी दोगुनी हो, इस दिशा में हम कैसे काम कर रहे हैं आपको बताएंगे।
धन्यवाद मंत्री जी। तो आपने सुन लिया सहकारिता मंत्री को, इनका कहना है कि किसानों की आमदनी को दो गुना करने का जो मोदी सरकार का वादा है उस दिशा में काम जोर शोर से हो रहा है और 2022 आते आते किसानों की आमदनी दो गुना हो जाएगी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि किसान तो खेती करता है और जो लागत मूल्य है उसकी भी वसूली नहीं हो पा रही है, वैसे में किसानों की आमदनी को दो गुना कर देने का दावा कितना वाजिब है या कारगर होगा, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आपको मंत्री के दावे में दम दिखे या कुछ कमी दिखे तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
क्या आप जानते हैं कि घर बैठे आप अपनी स्वास्थ्य समस्याओं का सॉल्यूशन पा सकते हैं स्वास्थ्य केयर मोबाइल ऐप के द्वारा? अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। हमारे फोन नंबर्स हैं nine four seven two nine eight double one double one, nine four seven two nine eight double two double two. Swasthya care app, solution at your finger tips.
यहाँ पड़ती है भविष्य की मजबूत नींव। हम मिलकर बनाते हैं बेहतर कल। गोपाल नारायण सिंह यूनिवर्सिटी, आपके बेहतर कल के लिए।